चल यार चल वसवार चल दनिया नहीं है बबल चल बबल बनाते चलते हैं दर्या के बार निकलते हैं इस बोर की देखी जाएगी पर उस बोर निकलते हैं यार बबल बना है चलता जा को यह है जाहे चलता जा आज मैंने अपने हाथों से खीर बनाई है आपके लिए पबलू तो फिर अपने हाथों से खिलाओ ना खीर मुझे बड़े शरी रहा आप ओ हो कौन आगिया इस प्रस्ट मैं देख कर आता हूँ अस्सलाम आलेकुम सिदीके साब वा अलेकुम अस्सलाम ये लीजेए बिल ये किसी इसका बिल है वो आपके धामाद है ना अबील साब अहाँ वो चार पांच दिन से अपने दोस्तों के साथ मेरे होतल पे खाना खाके जा रहा है और कहते हैं कि बिल दे दूंगा क्या हाँ जी दो दिन से आई नी रहे और फून कर रहा हूं तो फून भी न उठा रहे तो आप मेरे पास क्यूं आएं भाई जी वो उन्होंने कहता कि अगर मैं इधर उधर हो जाओ तो पैसे मैं आपसे ले लूँ क्या हाँ जी अरे मैं कौन था बबलू अरे तफा करो अच्छा चोड़े ये ले खीर खाली जी ना मुझे दो मैं खुदी खालूंगा ओहाँ ये कान आगिया पकड़े से असलाम अलेकुम अंकल वालेकुम असलाम अरे जबरान बेटा आज तुम्हें पडोसियों की याद कैसे आ गई अंकल वो नभील भाई है नहीं वो कहीं बाहर गया हुआ है क्यों अंकल तीन चार दिन से मुझे वो टोपिया करा रहे हैं मुझ से वो दो हजार रुपे लेके कोई बात निकर कर आज़िए आप खीर क्यों नहीं खा रहे हैं बबलू अरे गोली मारो खीर को या हुआ आप इते गुसे में क्यों हैं बबलू ऐसा घटिया दमाद मुझे मिला इससे बेतर था मैं अपनी बेटी की शादी किसी ही रंचे से कर देता है एसा क्या कर दिया न अबील ने बबलू इसका फोन आ गया हलो अबील बाई अबील बाई अबील बाई दस कुंट का पोगे गए दो दिन हो गए कपड़ों के पैसे कौन देगा कपड़ों के पैसे अरे हाँ हाँ वही जीन सो टीशट ले गए था आप में दुकान से जीन सो टीशट लगता है आपका सुसर सहाब को फोन करना ही पड़ेगा तो अस कमीने की ये जुरत पूरे शहर से उदार मानना शुरू करती है छोड़ूंगा ने इसे खुबशूरत ओ हो पापलो खीर तो खाते जाए क्या हुआ पाप इतने घुस्से में क्यूँ है तुम्हे कोई और आत्मी नहीं मिला था शादी करने के लिए क्यूँ अब क्या कर दिया नबीर ने क्या कर दिया उसने उस बेशरम और बिगहरत आत्मी ने यहां पे लोगों से मेरे नाम पर होदार पकरना शुरू कर दिया या पूरे शेहर में मुझे बद्राम करता पिरना है वो उसकी अपनी तो कोई इज़त नहीं मेरी इज़त भी खराब करना है वो फेका वो पापा जी पापा जी पापा जी छोड़ो मुझे पापा जी आज आपका दामाद ऐसा काम करके आया है कि आप मेरा मोचोम लेंगे अच्छा हाँ पापा जी मैने लहूर में बड़ी मेहनत और रिसर्च के बाद जगा डूडी है दफन होने के जिए अने का पापा जी मैने सोचा है यहां पर सलातीन चिकन कडाई रेस्टोरांट को लें वाट जानू बड़ी कमाई है इस काम में मैंने तो कडाई रेस्टोरांट के लिए शेफ भी डूड़ लिया है शेफ सादत एरवाई जौड़ पाला बड़ी ओला कडाई बनाता है जैनू पापाजी हम रेस्टोरांट में ला चिकन कडाई मतन कडाई मलाई बोटी बगएरा बगएरा बनाएंगे कैसा ये ठीक है के मेरे मूँ में पानी आ रहा है लेकिन मेरी याँखों में खून भी उतर रहा है ऐसा क्या हो गया पापाजी उसे पूछता है क्या हो गया पापाजी अरे तूने यहाँ पे लोगों से उदार पकड़ना चुरू कर दिया मेरी बरसों की इज़त को हाथ में मिला रहा है तुम जानते हो के मेरी यहां पे कितनी इज़त है ओपापाजी कैसी इज़त जब आप गर से बाहर निकल दे रहा तो गलीब वहले के बचे ओए मोटे ओए मोटे ओए पंपूई कहके छेरते हैं आपको नबीर तुम्हें शरम नहीं आती अरे इस घटिया आत्मी को शरम कैसे आईगी इसने तो शरम बेच खाई है बाबजी बखवाद बन कर अगर यहां रहना है तो शराफत से रहो वरना निकल जाओ मेरे घर से समझा दो खुबजूरत इसको तो बहुत थे हैं आई तो तुपारे पापाने सारी हदे पार कर दी इतनी बेच़ते इतनी ज़्यादा बेच़ती हाँ नबीर अज तो वाक्री पापाने वेसे तुम्हारी बहुत बेस्थि की बस कुशरत बस और नहीं मैं यह बेज़ती बढ़ताश नहीं कर सक हाँ नभी, हम लोग वापस कराची चलते हैं यार हाँ, मैंने कहनू, अब ऐसा भी कुछ नहीं किया तुम्हारे पाफ़ाले बस उनको एक बास समझा दो, तो बहरा मेरी इतनी बेज़ती ना करें क्या? हाँ, मुझे टेंशन देरे साम में दर्श चुरू हो जाता है जो तो मेरे लिए कप चाय बनागे लाओ, मैं खुली फिज़ा में जाके चाय प्यूँगा यार नभील, क्या है? सुना है, खुबसूरत के पापा ने तुम्हारी बड़ी बेज़दी की है आपको किसे न गए? अरे वो इतनी जोर जोर से तुम्हें गालियां दे रहे थे, हमने क्या पूरे महले ने सुना होगा वैसे उने तुम्हारी इतनी बेज़दी करनी नी चाहिए थी अरे तुम उनके इकलोते दमाद हो यार अरे लोग तो इकलोते दमाद को सर पे बठा के रखते हैं बहुत बुरी बात है नभील, बहुत ही बुरी बात है मैं वो साम, उस मोटे साट ने जो मेरे साथ किया न मैं सारी संदगी नहीं भूलूँ का अरे हम भूलने भी कहां देंगे तुम्हे नभील? मैं उससे छोड़ूगा नहीं अरे रहने तो यार, तुम उसका कुछ नहीं बिगाड सकते तुम्हारी भी बस बाते ही हैं मैं उसाब, आम मुझे जानते नहीं हैं आपको पता नहीं मैं उसादमी किसाद करूँगा क्या? बदला कैसे लूँगा उससे? वो जो तुम उसादमी से लोगे, वो बदला होगा हाँ जी अच्छा जी यह मेरी एचाहिती मामा उससाद लोग सिरफ तीन चीजें पसंद करते हैं एंटर्टेइन्मेंट, एंटर्टेइन्मेंट और एंटर्टेइन्मेंट कट! चलो, हिर्वें का सीन करो! संभेली, किदर आप? बोल मसूदी यह है नभील साब प्रेड्यूसर है? जी, पुलबुले का हाई, मैं तो बहुत शौक से देखती हूँ, बुल-बुले! आपने थोड़ी सी एक्टिंग कर दी हिर्वें का रोल है? ने, असली जिन्दगी में का रोल करना है अच्छा, कितने सीन होंगे? अरे यह तो आप पर डिपेंड करता है जितनी जल्दी आप काम तमाम करनेंगी, उत्ती जल्दी आप वारे हो जाएगी तो असली में नभील साब इसकी यहाँ पर रिकार्डिंग चल रही है इसलिए मैं सर्फ इसे आदी घंटे के लिए ला सकता हूँ हाँ हाँ कोई मिसला नहीं आदे गंटे बहुत है सुन लो, पांच हजार रुपया लूँगी यह मैं आपको दस हजार रुपया दूँगा है, ठीक है, डन अच्छा चल पर अब बताना, खाना किदर खिलाएगा? अले चंबेली, क्या कर रही है तू, अभी तेरा सीन है चल फिर शाम में मिलती हूँ तुझसे सर आप फिकर ही ना करें, मैं ऐसे टाइम पर ले आँँगा ठीक है मसुदी, लेकिन सारा स्क्रिप्ट याद करा दे ना आप बिल्कुल बे-फिकर हो जाए, मैं ऐसे एक-एक लाइन याद करा दूगा चले, ठीक है, ओके, बाई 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 बाबलू, बहुत नौटी है आप बाबलू, बहुत नौटी है आप मैं आप से बहुत शर्मिदा हूँ, मुझे माफ कर दे पापजी मैंने आपका बहुत बड़ा दिल दुखाया है मुझे तुमसे बात नहीं करनी है ऐसा मत बोले पापजी, मेरा आपके लावा इस दुनिया में और कोई नहीं है पापजी आखरी बार मुझे माफ कर दे, इसके बाद मैं आपको शिकायत का मौका नहीं दूँगा साजुमा आप ही समझाए ना पापजी को, इन्हें बोले मुझे माफ कर दे प्लीज बापलू, प्लीज इन्हें माफ कर दे ना, देखे ना कितने प्यार से बोल रहा है प्यार से कब बोला है मुझे मुझे से तो प्यार से बोल रहा है ना नहीं माफ कर दे ना बापलू हाँ बापलू माफ कर दो ना अच्छा अच्छा दफा हो जाओ मैंने माफ कर दिया थेंक्यू पपाजी अब मैं स्कूल से जा पाऊंगा कराची ने ने कमरे में बबाजी रे यार तुम वापस क्यों नहीं जा रहा हो पपाजी आप फिकर नहीं करें आज का अगरी एपिसोड करें मैं वापस से जाऊंगा पापाजी पितार ये वापकी वापस से ले जाए है हां बबलू क्या हुआ जानू आज इतनी उदास की हो नभीला जो भी हुआ न मुझे बहुत बुरा लगा ऐसा क्या हुआ जानू पापा ने जो तुम्हारी बेज़ती किया उसकी बात कर रही हूं तो क्या हो गया तुम्हारा दिल इतना बड़ा है तुमने बुरा नहीं बनाया तुम्हारा की जगह समझता हूं अब तुम देखना मैं उनके साथ क्या करता हूं जानू बहुत प्यार करूँगा उनकी पापी है लूँगा वैसे एक बात है MOMO क्या जब से तुम लहौर आई हो न तुम्हारा रूप और निखर गया है है आँ वैसे ही यह लहूर का लेदर भी तो ऐसे है न लहूर लहूर है मेरा तो दिल चाह रहा है कि मैं वापस कराची ना जाऊं यही लहूर में रहा है जाऊ रहा है मैं यही खड़ा तेरा इंतजार कर रहा हूँ आदे घंटे तक आजे ही हो अचा ठीक है उस बुड़े मोटे का नाम तो बता नाम मां पता नहीं जो भी बुड़ा मोटा मिले बस तुने ना तक शुरू करते ना है ठीक है चंबेली हाँ बेस रफ लख लग जब कि इसी काँ खाल कर दिया कॉं कॉन और तुम नडगी डूसरी शादी कर ली कोन। मेर गीलागा हमानेtal उथिं च्छोटे बच्चों का क्या होगा अ मारे न improvements आख साधी कुम के यही ने तक आप मुझे याद करते अरे होंगे होंगे जरूर होंगे अपनी उमर देख अरे क्या बख्वास कर रही हो वई मेरी लाइनों के बीच पे मत बोल मैं भूल जाओंगी मोमो मुझे तो ये तुम्हारी भेहन लग रही है वे इश्रम बेहया बेगरत तुने मुझे तोखा दिया है जब ही मैं कहूं यह लौर में रुकने के लिए तु इतना बहरत क्यों हो रहे है तुने रंग्रल्या मनानी थी ना यहाँ पर अरे मोमो मेरी बात तो सुनो बही मैंने तिरी कोई बात नहीं सुननी अर्शिद महमूद हा अर्शिद महमूद तुने मेरी जैसी हसीन औरत को तोखा देकर तो इस चांस और यह चश्मा मिल जाए ना तो मोमो शोमा के छुट्टी है खबरदार मेरी रोजी पर वह मारने की कोशिश किये हो यह तो लात लात हा लात मारके दान तोड़ दूगी तेरे अरे चल जा हा तो आजक मीनी नबील नबील अरे देखो यह कौन औरत है कहां से घर में ग जाने तेरे यह क्या कर रही है क्यों सभी एक्टिंग नहीं कि मैंने यह वह आदमी नहीं है तो तुमी ने जो कहा था लंबा मोटा और मनूश शकल का होगा तो फिर लेकर चलना अंदर नबील अरे कौन है यह आरत मैमुसाब यह माजी है और कौन है और गारत यह इसकी बात चल चले आजा अब यकीन आगया ना तुम्हें मौमा सॉरी करो मा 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 मैं सॉरी एं तेरी शरुआ गई बबलियू जब यह लोग यहां से चले जाएंगे तो आप मुझे खुमाने के लिए मरी लेकर जाएंगे ना अरे सुईटार्ट चाहँ को कि तुम्हें गुमाने ले जाओंगा बेवाफा? जालिवा गटिया मुझे लगते लिए बबलो यह मुझे नहीं आपको गालिया दे रही है अरे कौन हुआ थो मह कहां जी आई यहां यहां बेवाफा जालिब अपनी बीवी से पूछता है कि मैं कहाना हूं तो मैं तेरी बीवी हूं क्या? इनकी बीवी तो मैं ह अरे मैं इसकी दूसरी बीवी हूँ अरे ये मेरी दूसरी बीवी तो है हाँ हाँ तो फिर मैं पहली होगी अरे मेरी पहली बीवी मर चुकी है है मैं अभी आती हूँ क्या वो तलाक होगी? अरे तलाक को छोड़ो, तुम तो कह रहे थे कि मैं उसकी दूसरी बीवी हूँ, दूसरी बीवी अंदर बैठी वी है, और पहली बीवी मर चुकी है, यह सीन क्या है? अरे आप तीसरी बीवी है यार उसकी, उस आदमी ने इस मुँपर तीन दीन शाधिया कर ली, तीन कहां की है, आप तो नकली वाली है, अरे हाँ, मैं तो भूली गई थी, असल में मैं खिरेक्टर में डूप गई थी न, आश्ता बोलो, गड़बड़ मत कर दे न, अरे तुमे मुझे पहले बताना चाहिए था न, लाइन तो मैंने सारी दूसरी बीवी की याद की थी, ओ, मुझे तीसरी बीवी की लाइन्स याद करना बढ़ेंगी, अरे तो मेरी बात तो सुनो, अरे सुभी इस खबरदार बच्ची को ड्राने की कोशिश की हो तो, तुम बीच में मत बोलो, अरे याएगी बीच में क्यों आए, पबची आपको शर्म आनी जाहिए, आपने तीन तीन शादिय की हुए है, अपनी उमर देख और अपनी हरकतें देख, गट्या इंसान है, मुझे इज़त और शर्म पे लेक्चे दे रहे थे, और खुद ये गुल शर्रे उड़ जानू, तुम्हारे पापा ने ना तीसरी शादी खड़गा दी है, क्या हो, हाँ, बो देखो, उसकी तीसरी बीवी दिवार से चिपकी हुई है, इसको चिपक लिए न सबढ़ना, ये तेरे बाप की तीसरी बीवी है, वे जान बेदोगी, जान, खुबसूरत, तुम्हारा पाप, बहुत ही घटी आत्मी है, पापा, मुझे आपसे ये उमीद नहीं थी, अरे मैंने कुछ भी नहीं किया, बेटा, जूट मत बोले, आपका पॉल खोल गया है, नभील, जी जानू, अब मैं एक मिनट भी इस घर में ने रुख सकती, हम आज ही कराची जाएंगे, अब माजी, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं इस ओवर एक्टरस कर रहा हूँ, पापजी, आपको आज ही फैसला करना होगा, कैसा फैसला, मुझे आपकी और इसी वक तालाग चाहिए, भगलू, भश्य, भश्य, मारता ली, मुझे, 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 क्या कर रही हूँ, मैंने आप खूबसरत को समझाए, यार, माजी उतर, खूबसरत उतर है माजी, आओ मैं तुम्हें थोड़ सी और एक्टिंग चिक आवाज से करें, मेरी मा, मुझे, कैसी रही मेरी एक्टिंग, जबर्दस, पहत्रीन, चल पर निकाल मेरे पैसे, मैं चलो, अभी तलाग तो हो उने आओ, ये ठीक है, आए मेरे साब है, सुनो, तुम यही रुको, हम अभी याए, तफा, महमुस आप, आप्यो ऐसे कह रही है, आए पापजी, आप रो रहे हैं, अरे, ये सब कुछ करने से पहले सोचना चाहिए दाना, मैं इस रड़की को नहीं जानता, मुझे लगता ही, मुझे फ्लैक्वेल कर रही है, मैं इस पुलिस के अवाला करतूंगा, पापजी, पुलिस के हवाले क्यों, क्यों ना करो, क्यों क्यों ना करे महमुस आप पुलिस के हवाले उसे, वो, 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 मेरी तस्वीर है, अरे दो नंबर होंगी दो नंबर? पापाजी पांच छे साथ नंबर ऐसा नो पापाजी आप भी अंदर ही हो जाएं नभीर मुझे बचाओ, इस हारे से मेरी जान चुड़ाओ अरे पापाजी उसके मौ पर पांच लाख रुपे मारे चली जाएगी हाँ? हाँ पापाजी, आपको अपनी इस्द बचाने के लिए पांच लाख रुपाए की कुरबानी देनी पड़ेगी पापाजी बरना, समझ ले ना सूरज की पहली कर निकलने से पहले लोटा है ना हाँ, अच्छा, मैं लेकर आता हूँ ये इंगर नभीर, पुरा पांच लाख रागा ना पापाजी चले महमुस साब, उस औरत के मुँपर पैसे मारके ना उसे निकलने से घर से वो जो तुम उस औरत के मुँपर मारोगे वो पांच लाख रुपए होंगे आजी अच्छा जी मैं भी चलता हूँ बबबजी, आपको जाने की क्या ज़मत है आप बेताब को लेकर बहार आए ना, ताके आप उस वरत की असलियत का पता चल जाए औरले वा महमुस साब वाँ तेंक यू ने बीयू मैं बेताब को लेकर आता हूँ ओके बाबबजी बेताब बेताब हाई हाई तुम लोग लाखो रुपया रखो और मुझे 10,000 बिटर खाओ वो सब छोड़ो अब सुनो तुमने बोलना क्या है अब मैं कुछ बोलने वाली नहीं हूँ मुझे 2 लाख रुपया चाहिए हाँ क्या हाँ मुझे 2,000,000 रुपया चाहिए वरना अभी तुम लोगा गेम उल्टा कर दूँगी आई चल निकल यहां से निवी निवी होके हाम लोग डरने वाले नहीं है जाती है यह पुलिस बुलाऊँगा पुलिस को तो मैं बुलाऊंगा अब पाजी तुम दोनों ने मेरे साथ इतना बड़ा फ्रॉट किया है जान से मार दूँगा तुम लोगों को बेकाब मेई पंदूख लेकर आओ जी पफलो मैं वो सब भागे है जान नू चान्दी को लेके कराची आजाना माबा पिपी हम्... चल चल यार चल उस पार चल दुन या नहीं यह है bubble चल यार चल उस वार चल दुनिया नहीं है bubble चल बबल बनाते, चलते हैं दरिया के बारुण कलते हैं इस बार की देखी जाएगी परे उस बार निकलते हैं और बबल बनाए जलता जा कोई आए जाए जलता जा और बबल पुलाए जलता जा कोई आए जाए जलता जा